नमस्कार, Youth Corner News में आपका स्वागत है। मैं हूं दारा सिंह। इस समय मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी ज़िले में और हम हैं इस समय कड़ा कड़ा धाम में। और आप देख सकते हैं कि हमारे सामने गंगा जी हैं, गंगा तट पर हैं इस समय मौजूद। और यहाँ पर एक बाबा जी रहते हैं, उनसे हम बात करेंगे इस घाट के बारे में। और देख सकते हैं कि एक वो हमारे सामने एक तस्वीर दिख रही है, बताते हैं कि एक कुआं है और यहाँ राजा महाराजाओं का यह किला है। और इसमें बताया जाता है कि कड़े दिन पासी व जयचंद का बताया जाता है। और भी बात करने के लिए हमारे बीच में हैं कि यहाँ के बाबा जी यहाँ पर निवास करते हैं, उनसे हम जानकारी लेंगे। बाबा जी, क्या नाम है आपका?
हमारा रामदास भजन लाल।
ये कौन सा घाट है?
ये बाज़ार घाट है।
बाजार घाट।
हाँ।
कौन सी जगह है?
ये बाज़ार घाट।
बाजार घाट ही बोलते हैं आप यहीं रहते हैं?
हाँ हाँ बाज़ार घाट घाट। यहीं रहते हैं।
तो ये बताइए, इस घाट के बारे में क्या जानते हैं? कुछ जानते
अब ये है कि हमें तो ज़्यादा दिन भय नहीं नहीं जो हम जानेंगे वही बताएँगे।
हम्म, हम्म। आप देख सकते हैं कि ये गंगा जी हैं, गंगा जी बह रही हैं और ये राजा महाराजाओं का किला था, ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ पर श्रद्धालु आते हैं, स्नान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं। यहाँ पर हिंदुओं के मंदिर हैं। आप देख सकते हैं कि बगल में एक मस्जिद भी बनाई गई है। यहाँ पर हिंदू की मस्जिद मंदिर है और एक मस्जिद भी है और गंगा तट है। यहाँ पर पूजा पाठ करने के लिए श्रद्धालु आते हैं और आप देख सकते हैं कि साफ़ सफाई कुछ लोग यहाँ पर कर रहे हैं। देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ हैं उसको साफ़ सफाई किया जा रहा है। जो भक्त हैं यहाँ पर आते हैं, स्नान करते हैं, साफ़ सफाई करते हैं। और यहाँ के जो पुजारी हैं उनकी यही मांग है कि यहाँ पर लाइट की व्यवस्था अगर हो जाए तो यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं को दिक्कत न हो, हमें न दिक्कत हो। यहाँ पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु रोज़ आते हैं स्नान करने के लिए और यहाँ पर अंधेरा छाया रहता है जिससे इनको डर रहता है, आने वाले श्रद्धालुओं को भी डर रहता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि आने वाले समय में भंडारा का कार्यक्रम किया गया था और अब किया जाएगा। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कि यहाँ पर कैसी व्यवस्था है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऐतिहासिक स्थल है, ऐतिहासिक स्थल है, किला है। किले के अंदर मस्जिद भी है और एक यहाँ पर और आश्रम भी है और यहाँ पर मंदिर भी है, गंगा तट है।
गंगा जी की मूर्ति।
कि यहाँ पर बाबा जी हैं, पूजा पुजारी हैं, यहाँ पर पूजा पाठ करते हैं इसी मंदिर में। और ये बताते हैं कि कि यहाँ पर गंगा जी की मूर्ति है और बगल में हनुमान जी की मूर्ति है। और जो श्रद्धालु आते हैं, जो भक्त आते हैं, यहीं पर पूजा पाठ करते हैं। यहाँ के जो पुजारी हैं यहाँ पर रहते हैं और पूजा पाठ करते हैं और भी लोग यहाँ पर आते हैं। आप यहाँ के रहने वाले हैं बाबा जी?
जी हाँ जी।
यहाँ पर आते हैं रोज़?
हाँ हम डोली आते हैं बाबू।
क्या नाम है आपका?
मेरा घूरेलाल मौर्य नाम है जी।
अच्छा, तो ये बताइए यहाँ पर लाइट नहीं है क्या?
लाइट का व्यवस्था नहीं है बाबू। मैंने विधायक से भी ब्लाक में विधायक से भी कहा और वो कहें कि उनसे कहा अनिल जी से, अरे अरुण जी से।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो कहा थे अरुण जी कहें कहें बाबा अपने घर वाली ला के लगा दो बाबू।
अच्छा।
हाँ बाबू हाँ हमको कम से कम नहीं तो यहाँ पचास साल ये देखे। अठारह साल इन्हें अन्न नहीं खाए, इनकी समाधि है सरजूदास बाबा के।
बाबा जी की।
हाँ वो उन्हीं का सब ये बनवाया हुआ है बाबू।
क्या बता रहे हैं कि अठारह साल वो अन्न नहीं
अन्न नहीं खाए बाबू, अठारह साल गिने गिने।
जो वो नहीं होता कर ले।
हाँ हाँ। और भी लोग हैं बात करेंगे?
हाँ हाँ कर लो ये भैया से कर लो।
वो क्या बता रहे हैं? ये बताइए क्या कह रहे हैं जो बाबा जी यहाँ के थे क्या है यहाँ की
ये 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 आश्रम जो है बहुत सिद्ध आश्रम है और यहाँ पहले एक बाबा जी आए थे। वही इस कुटी को और मंदिर तो बहुत प्राचीन मंदिर है किला भी बहुत प्राचीन किला भी है ऐतिहासिक है माँ गंगे के बगल में है। और जो साधु जी आए थे जो संन्यासी जी आए थे वो अन्न नहीं खाते थे कोई चीज़ नहीं खाते थे। खाली यही पीपल के वृक्ष का जो गल्ला निकलता था उसी को वो खाते थे और अपना भजन करते थे और तप करते थे। ये जो भी कुटी बनाई भई है उन्हीं की है।
बाबा जी का नाम पता है?
हाँ सरजूदास त्यागी महाराज।
सरजू दास जी। हाँ त्यागी।
क्या बता रहे हैं?
सरजूदास त्यागी महाराज।
तो ये लोग यहाँ के जो रहने वाले हैं स्थानीय और बुज़ुर्ग भी हैं कह रहे हैं कि जो बाबा यहाँ पर रहते थे वो 18 साल तक अन्न ग्रहण नहीं किए थे। पीपल का जो बता रहे हैं फल होता है
गल्ला फल हाँ।
हाँ
उसी को ग्रहण करके जीवन यापन करते थे वो अपना पेट भरते थे फल लेकिन अन्न नहीं ग्रहण करते थे वो।
फल फूल खाते थे और अन्न।
और बगल में देखिए कि उनकी समाधि बनी है। आप देख सकते हैं कि उन्हीं की समाधि है यहाँ पर बनाई गई है। उन्हीं वो पहले यहीं पर आए थे और यहीं पर पूजा पाठ करते थे और अपना जीवन यहीं पर बिताया और यहीं पर अपना शरीर को त्यागा है। और देख सकते हैं कि ये उन्हीं का आश्रम है उन्हीं के आश्रम में ये लोग सभी लोग आते हैं भक्त यहाँ पर रहते हैं बाबा जी हैं पुजारी हैं वो भी रहते हैं।
बस एक ही चीज़ की समस्या है लाइट की। रोड तो आ गई है।
यहाँ पर एक ही समस्या है जो यहाँ कौशाम्बी की जो जनप्रतिनिधि हैं यहाँ के चेयरमैन हैं विधायक हैं सांसद हैं वो लोग अगर यहाँ पर बिजली की व्यवस्था कर दें तो इन लोगों की जो समस्या है दूर हो सकती है क्योंकि यहाँ पर अंधेरा रहता है जंगलों के बीच में है किला के बीच में है यहाँ पर जानवरों को भी डर रहता है और जल्दी अंधेरा होने से दिक्कतें होती है।
शाम को होते हुए अंधेरा।
यहाँ पर लोग आते हैं तो उनको अंधेरा में स्नान करने में दिक्कत हो जाती है।
हाँ भैया और और भैया सुनाओ।
कैमरामैन सोनू के साथ मैं दारा सिंह, Youth Corner समाचार, कौशाम्बी।